हेलो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल वन फाइंड। हमें ये गिवन है, ये फाइंड करना है। देखो जैसे कि आप सिक्स सेवन्थ क्लास तक पढ़ते हुए आए हो, इसको सिंपली आप सॉल्व कर सकते हो, प्लस माइनस माइनस लगा के, प्लस माइनस यहाँ माइनस लगा के और एलसीएम लेके सॉल्व कर दो। लेकिन अब आपको एट्थ क्लास में स्पेशली इनमें प्रॉपर्टी का यूज करके आपको सॉल्व करने हैं, तो वो मैं आपको सिखाती हूँ कैसे करेंगे। देखो इसमें अगर हम इस वाले फ्रैक्शन को और इस वाले फ्रैक्शन को देखें तो इन दोनों का एलसीएम लेना ज्यादा इजी है, क्योंकि सेवन और ट्वेंटी वन का एलसीएम आ जाएगा ट्वेंटी वन। सेम ऐसे ही अगर ये वाला फ्रैक्शन देखा जाए और ये वाला फ्रैक्शन देखा जाए तो इलेवन और ट्वेंटी टू का एलसीएम कितना आ जाएगा ट्वेंटी टू। तो इन दोनों को सॉल्व करना एक साथ ज्यादा इजी है, तो हम इनको एक साथ लिख लेते हैं। तो कैसे लिखेंगे, देखो थ्री अपॉन सेवन के साथ लिख लेते हैं, minus eight upon twenty one को प्लस में, ठीक है। इसको एक ब्रैकेट में रखा तो देखो जो प्लेस चेंज कराया उसको बोलेंगे कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, और हमने यहाँ पर ये इकट्ठा भी कर दिया है, कलेक्ट कर दिया ना एक ब्रैकेट में, दोनों ही हम, हमारे फ्रैक्शन एक साथ हैं यहाँ पर, तो इसको बोलेंगे एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी। तो सेम ऐसे ही अब हम नेक्स्ट के लिए करेंगे, प्लस यहाँ से माइनस सिक्स अपॉन इलेवन और यहाँ से plus five upon twenty two, इन दोनों को एक साथ लिखा। तो यहाँ पर जो हमारी प्रॉपर्टी लगेगी हम क्या कहेंगे, by using commutativity and associativity. ये जो इस टाइप की हमारी प्रॉपर्टी होती है इसको कॉम्यूटेटिविटी एंड एसोसिएटिविटी बोलते हैं, जिसमें हम प्लेस चेंज कराएंगे और साथ में इनकी ग्रुपिंग्स करेंगे। अब इनको सॉल्व करेंगे तो देखो यहाँ पर सॉल्व करने के लिए हम पहले एलसीएम लेंगे, सेवन और ट्वेंटी वन का एलसीएम कितना आएगा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन को सेवन से डिवाइड करेंगे थ्री और three three are nine, plus minus minus twenty one को ट्वेंटी वन से डिवाइड करेंगे वन, वन के मल्टीप्लाई एट से करेंगे तो एट, प्लस इलेवन और ट्वेंटी टू का एलसीएम ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू को इलेवन से डिवाइड करेंगे टू, टू की मल्टीप्लाई माइनस सिक्स से करेंगे तो minus twelve, plus twenty two को ट्वेंटी टू से डिवाइड करेंगे वन, वन की मल्टीप्लाई फाइव से करेंगे तो फाइव आ जाएगा। Nine minus eight one, one upon twenty one, minus twelve plus five कितना हो जाएगा माइनस सेवन, तो यहाँ लिख देंगे minus seven upon twenty two. अब देखो यहाँ पर हमें एलसीएम किस किस का लेना है, ट्वेंटी वन का और ट्वेंटी टू का, दोनों ही हमारे डिफरेंट नंबर है, कुछ भी कॉमन नहीं आएगा ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू में। तो जो हम इसका एलसीएम लेंगे वो क्या आ जाएगा, इन दोनों की मल्टीप्लाई, तो ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर हंड्रेड सिक्सटी टू, तो एलसीएम फोर हंड्रेड सिक्सटी टू आ गया।
अब 462 को 21 से डिवाइड करेंगे तो ऑब्वियस है कि 22 आएगा, अदरवाइज आप डिवाइड भी कर सकते हो, क्योंकि जब हमारे दो डिफरेंट नंबर होते हैं और जिनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता, उनका एलसीएम जो भी आया है ना, तो जब आप उसको फर्स्ट वाले नंबर से डिवाइड करोगे तो आंसर हमेशा सेकंड नंबर ही आता है। तो जब 462 को 21 से हम डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 22। अब इसको इससे डिवाइड करने पे 22 आया तो इसकी मल्टीप्लाई 1 से करेंगे तो 22 वन जार 22 माइनस, क्योंकि प्लस माइनस माइनस, 462 को 22 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 21। सेकंड वाला जो दूसरा नंबर होगा उसके अलावा वो आएगा, तो 21, 21 की मल्टीप्लाई 7 से करेंगे तो सेवन वन जार सेवन, सेवन टू जार फोर्टीन, ये आया। 22 में से 147 माइनस नहीं हो सकता, 22 स्मॉल है तो आंसर हमारा आएगा माइनस में। 147 में से 22 को माइनस करेंगे तो seven minus two five, four minus two two and one रहेगा एज इट इज। ये ग्रेटर था 147, इसके लेफ्ट साइड में माइनस है तो आंसर में भी क्या लगेगा, माइनस, और अपॉन में 462 रहेगा हमारा as it is. So this is the answer. Clear friends? Now start next example number 2। जैसे कि 1 में यहाँ पर प्लस था, यहाँ पर सभी में क्या है हमारे पास, मल्टीप्लाई है, ठीक है। तो देखो इसमें भी हम ग्रुपिंग्स कर लेंगे कि किसको सॉल्व करना हमें ज्यादा इजी होगा, ठीक है। तो देखो माइनस फोर अपॉन फाइव है, इसके साथ हम फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन को सॉल्व करें तो ये ज्यादा इजी है क्योंकि 4 से 16 कैंसिल हो जाएगा और इधर 15 5 से कैंसिल हो जाएगा। तो इसको और इसकी, इसको एक साथ लिख के ग्रुपिंग करेंगे और ये जो बचा हुआ है ये वाला, इन दोनों को एक साथ, क्योंकि 7 से 14 कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर 9 से, अ, 9 3 से कैंसिल हो जाएगा। तो ग्रुपिंग कैसे करेंगे, minus four upon five into fifteen upon sixteen है, इसको लिखेंगे हम एक साथ और अब बीच में क्या लगाना है, मल्टीप्लाई, क्योंकि सभी में मल्टीप्लाई थी। तो three upon seven multiplied by minus fourteen upon nine, ये हमने लिखा एक साथ। तो यहाँ पर जो हम प्रॉपर्टी लिखेंगे सेम वो ये कि इंटरचेंज भी कराया है हमने इनके प्लेसेस को और साथ में कलेक्ट भी किया है। तो यहाँ पर क्या लिख देंगे इसके लिए property, by using commutativity and associativity. Okay, अब देखो सॉल्व करेंगे। सॉल्व कैसे करेंगे हम, यहाँ पर जो हमारा कैंसिल हो रहा है तो उसको कैंसिल भी करेंगे। तो देखो यहाँ से फाइव थ्री जा फिफ्टीन एंड फोर फोर जार सिक्सटीन। सेम ऐसे ही सेकेंड ब्रैकेट में देखते हैं seven two are fourteen and three three are nine, तो कितना आया सोल्व होके, माइनस थ्री अपॉन सिर्फ फोर है यहाँ पर तो फोर मल्टीप्लाई टू और साथ में माइनस है तो माइनस टू और अपॉन में क्या आ जाएगा थ्री। ओके, अब हम यहाँ से इसके फिर से ब्रैकेट ओपन करेंगे तो into minus two upon three, four से फोर कैंसिल हो गया, टू से टू टू जार फोर और यहाँ पर थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, तो कितना आया ऊपर, कुछ नहीं है, मीन्स की वन वन है तो one into one one upon में टू, और दो बार माइनस आ रहे थे, मैंने आपको बता रखा माइनस अगर इवन टाइम्स होते हैं तो आंसर प्लस का ही आता है, या ऐसे बोल सकते हो माइनस माइनस प्लस, तो वन अपॉन टू हमारा आंसर हुआ। Okay, now start next example number three. Three में कह रहे हैं write the additive inverse of the following, हमें इनके एडिटिव इनवर्स लिखने हैं। तो फर्स्ट पार्ट के लिए देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ एडिटिव इनवर्स होते हैं कि अगर पॉजिटिव नंबर है तो उसको नेगेटिव बना दो, नेगेटिव है तो पॉजिटिव, ठीक है। क्यों, जैसे कि मैंने आपको बोला फोर, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस फोर। अगर हम दोनों को प्लस करें तो आंसर हमारा जीरो आना चाहिए, हमें आंसर जीरो लेके आना है। तो जीरो कब होगा, जब दो सेम नंबर के साइन अपोजिट होंगे, तो उसको बोलते हैं एडिटिव इनवर्स। तो जैसे यहाँ पर माइनस सेवन अपॉन नाइनटीन है, तो ये माइनस है तो एडिटिव इनवर्स इसका क्या हो जाएगा, सेवन अपॉन नाइनटीन प्लस का। तो इसको लिखेंगे कैसे, कभी भी इक्वल टू में सेवन अपॉन नाइनटीन नहीं लिखना है, वो गलत हो जाएगा। तो ऐसे लिखेंगे the additive inverse of minus seven upon nineteen is seven upon nineteen. Clear. Same ऐसे ही सेकेंड पार्ट के लिए लिखेंगे the additive inverse of twenty one upon one hundred twelve is, ये पॉजिटिव है तो आंसर किसमें आ जाएगा, नेगेटिव में, मीन्स की minus twenty one upon one hundred twelve. This is the answer. Clear. Now start next example four. Fourth example important है और मैंने हैशटैग भी बना दिया है। वैसे बहुत इजी है, बहुत छोटा सा है, बट आप लिखोगे कैसे वो समझना है, बिल्कुल भी रटना नहीं है। बच्चे इसको हमेशा गलत ही करते रहते हैं, ठीक है। तो please be carefully and listen very carefully. तो देखो, वेरीफाई दैट, वेरीफाई करना है minus minus x is the same as x. अगर आप ये इसकी वैल्यू निकालोगे तो ये एक्स के इक्वल आना चाहिए, ठीक है। ये हमें वेरीफाई करना है। फर्स्ट पार्ट में कह रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर एक्स यूज हो रहा है ना, तो फर्स्ट पार्ट में कह रहे हैं एक्स की वैल्यू होगी माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन और सेकेंड पार्ट में जो वैल्यू होगी वो होगी minus twenty one upon thirty one. तो फर्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो हम करते हैं कि ये जो दो पार्ट दे रखे हैं जो इक्वल दिखाने हैं, एक एल एच एस ले लेते हैं और एक को हम आर एच एस ले लेते हैं। या आप सिंपली भी निकाल सकते हो कि हमें माइनस माइनस एक्स निकालना है। देखो माइनस माइनस एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus as it is, minus as it is, ये दोनों माइनस ये वाले हैं। अब लिखनी है एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू कितनी है थर्टीन अपॉन सेवनटीन, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो कितना आया थर्टीन अपॉन सेवनटीन। अब एक्स लिखते हैं, एक्स कितना है हमारे पास थर्टीन अपॉन सेवनटीन, तो देखो इसकी जो वैल्यू आ रही थी थर्टीन अपॉन सेवन, एक्स की जो वैल्यू है thirteen upon, sorry thirteen upon seventeen और एक्स की वैल्यू जो है थर्टीन अपॉन सेवनटीन, दोनों सेम आ गए। तो हम क्या कहेंगे, हैंस वेरीफाइड। इन्होंने यही तो कहा था कि आपको ये वेरीफाई करना है। सेम ऐसे ही सेकंड पार्ट में अब हम माइनस माइनस एक्स की वैल्यू निकालेंगे, इसको बिल्कुल ध्यान से देखना है। देखो ये वाला माइनस यहाँ पर लगाया, आफ्टर that ये वाला जो माइनस है अब मैं ब्रैकेट में इस वाले माइनस को लगा रही हूँ। अब लिखेंगे हम एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू कितनी है minus twenty one upon thirty one, ठीक है। तो इसको भी एक अलग ब्रैकेट में रख लिया जाएगा, तो यहाँ पर फिर हम इस टाइप का ब्रैकेट लगा देंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर थ्री माइनस कैसे आए, एक माइनस ये वाला था, दूसरा माइनस ये था, और जो थर्ड वाला माइनस आया है वो हमारी एक्स की वैल्यू में था। तो अब सॉल्व करेंगे, देखो minus minus plus, plus minus minus, तो क्या आया minus twenty one upon thirty one, और एक्स की वैल्यू कितनी है minus twenty one upon thirty one. तो देखो दोनों की वैल्यू क्या हो गई हमारे पास सेम, तो क्या कहेंगे हम hence verified, this is the answer. इसमें हमारा वेरीफाई भी हो गया है। Okay friends, clear. Now start next example number five. Example five में भी हमें फाइंड करना है। तो देखो जहां पर मल्टीप्लाई होगी तो उसको हम ऐसे मानेंगे कि ये हमारी पूरी एक, एक टर्म है। सेम ऐसे ही यहाँ पर ये हो गया एक, एक ग्रुप हो गया एक तरह से, और ये ग्रुप है अलग, ये अकेला है माइनस वन बाय फोर्टीन। तो अब जो इन, जो हमारे ग्रुप्स बने हैं उसमें देखो कुछ भी हमारा इस टाइप से एक ही सेम है या जहां पर हम कुछ कॉमन ले सकते हैं, तो यस देखो three upon seven, three upon seven, तो इसको हम कॉमन ले सकते हैं। मीन्स की चांस है कि हम इन दोनों को एक साथ सॉल्व कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस पूरे वाले ग्रुप को उठा के इस वाले के पास ले आएंगे, जस्ट लाइक दिस। राइट करते हैं two upon five multiply by minus three upon seven, और यहां से भी ले आए हैं हम माइनस थ्री अपॉन सेवन को, तो यहाँ पर प्लस लगा के इसको हम ले आएँगे और मल्टीप्लाइड बाय थ्री अपॉन फाइव है और माइनस वन बाय फोर्टीन को हम दूसरी साइड ले गए हैं, यहीं पर इसको आगे लिख लिया और इसको पीछे। तो देखो हमने यहाँ पर सिर्फ क्या किया है, हमने प्लेस चेंज कराया है, ग्रुप सभी हमने नहीं बनाया है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कौन सी प्रॉपर्टी हमने यहाँ पर लगाई है, कॉम्यूटेटिविटी, तो लिख देंगे बाय कॉम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी। ओके, अब देखो क्या सेम है इसमें और इसमें, माइनस थ्री बाय सेवन जैसे कि यहाँ पर था, तो मैंने माइनस थ्री बाय सेवन यहाँ से कॉमन ले लिया है। कॉमन ले लिया मीन्स कि जो सेम था उसको अलग लिख लिया। इसके बाद अब मेरे पास यहाँ पर क्या क्या बचता है, two upon five plus minus three upon seven common ले लिया है, तो मीन्स इसमें से और इसमें से एक तरह से minus three by seven cut हो गया। तो देखो इसमें से जब ये कट हो गया था तो टू बाय फाइव बचा, प्लस ये कट हो गया इसमें से माइनस थ्री बाय सेवन, तो क्या बचा three by five minus one by fourteen. अब कैसे लिखेंगे, minus three by seven, LCM लेंगे फाइव और फाइव का तो कितना आएगा फाइव, और ऊपर क्या आ जाएगा टू प्लस थ्री। अगर नीचे एलसीएम वही आता है जो दोनों हमारे नंबर थे तो ऊपर की जो डिजिट्स होती हैं वो एज इट इज रह जाती हैं, तो क्या आ जाएगा two plus three minus one by fourteen minus three by seven, two plus three five, तो क्या आया five upon five minus one by fourteen, five से फाइव को कैंसिल किया one, minus three upon seven की मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो माइनस थ्री अपॉन सेवन ही आ जाएगा, तो minus three upon seven minus one by fourteen as it is. अब हम सेवन और फोर्टीन का एलसीएम लेंगे, तो देखो कैसे लेते हैं एलसीएम, पहले हम टू से डिवाइड कर लेते हैं, सेवन डिवाइड नहीं होगा ये as it is, two seven jar fourteen, seven से डिवाइड हो गया वन वन। ओके, एलसीएम हमारा वो होता है जो फैक्टर्स आए हैं उनकी मल्टीप्लाई करके, टू सेवन जार फोर्टीन, तो एलसीएम हो गया फोर्टीन। अब फोर्टीन को सेवन से डिवाइड करेंगे टू, टू की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से करेंगे तो माइनस सिक्स, माइनस फोर्टीन को फोर्टीन से डिवाइड करेंगे वन, वन वन जार वन, तो कितना आया minus seven upon fourteen, cancel हो जाएगा सेवन वन जार सेवन, सेवन टू जार फोर्टीन, तो minus one by two, this is the answer. और फ्रेंड्स ये आपको ऐसे ही करने हैं प्रॉपर्टी लगा के, अगर आप बिना प्रॉपर्टी के सॉल्व करोगे आंसर तो सेम आएगा बट वो मेथड आपका करेक्ट नहीं होगा एट्थ स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग। क्लियर? तो आई होप आपको समझ आए होंगे। Please share your queries and feedback in comment section. Thank you.